नमस्कार, मैं भक्ति आप सबका स्वागत करती हूँ। दर्शकों, अल्टीमेट लिविंग का जो सीक्रेट है, सीक्रेट्स ऑफ अल्टीमेट लिविंग, इस प्रोग्राम को जारी रखने के लिए आज फिर से हमारे साथ उपस्थित है डॉक्टर सचिन। डॉक्टर सचिन, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
ये जो चाबियां हैं इसका मिसयूज़ न हो और यह चाबी बहुत अच्छी तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। या आपने ये भी कहा कि परमात्मा ने हमें कई प्रकार के खजाने दिए हैं। हम जानना चाहते हैं और हमारे दर्शक भी बहुत उत्सुक है, क्या इन खजानों को आप विस्तार से कह सकते हो?
क्या नहीं है मनुष्य के पास। मुझे एक कहानी अच्छी याद आ रही है कि एक बहुत संपन्न व्यक्ति था और बहुत धन था उसके पास। तो उसने सोचा मैंने तो मेहनत से ये सब कमाया है, लेकिन मेरे बच्चों को शायद इसकी वैल्यू नहीं पता चले, इसलिए मैं इनको गरीब लोगों के साथ रखना चाहिए मुझे, ताकि ये इनकी वैल्यू इनको पता चले। तो वो अपने बच्चे को एक गांव में भेज देता है और कहता है कि जाकर तुम इस गांव में रहो और देखो कि कितनी गरीबी होती है दुनिया में, तो तुमको पता चलेगा।
हम्म, हम्म,
तो वो बच्चा गांव में जाता है और उन लोगों के साथ में रहता है जिनको घर नहीं है ठीक तरह से, बहुत कुछ सुविधाएं उनके पास नहीं है।
हम्म,
और एक महीने के बाद वो जब वापस आता है तब पिता उसको पूछता है बच्चे को, चलो इसको पता तो चल गया होगा अभी गरीबी क्या और हम कितने भाग्यवान हैं। तो बच्चे को पूछता है कि क्या सीखा तुमने?
हम्म,
तो बच्चा कहता है कि बाबा पापा आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमको वहाँ पे भेजा। तो पिता पूछता है क्या हुआ?
अच्छा।
तो कहता है कि पापा हमारे पास तो दो ही कुत्ते हैं, उनके पास बहुत सारे कुत्ते हैं।
अच्छा।
हमारे पास एक स्विमिंग पूल है, उनके गांव में तो नदी बहती है।
वाह।
हम जहाँ पे रहते हैं तो मेरे रूम में आपने अलग अलग स्टार्स लगाए हुए मेरे बेडरूम में, वहाँ पे तो हम छत के नीचे ऐसे सोते डायरेक्ट आकाश में हजारों तारे हमको दिखाई देते हैं।
हम्म, हम्म।
आज पापा मेरे को पता चला कि हम कितने गरीब हैं।
ओ, तो उनके पापा को तो ये जवाब बिल्कुल ही मतलब अनएक्सपेक्टेड था।
तो यही सीखने जैसी बात है और यही सीक्रेट मैं कहना चाहता हूँ सबको। ये मैंने रियलाइज़ किया, मैं खुद अपना अनुभव कहता हूँ।
हम्म,
मेरा भी जो बचपन गया एक चाल में गया, मुंबई के चाल में, और गरीबी में हम जस्ट टू रूम किचन में हम रहते थे छः लोग।
हम्म, हम्म,
और उस समय जब आकाश से एरोप्लेन जाता था तो हम बच्चे बहुत ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाते थे कि एरोप्लेन जा रहा है, एरोप्लेन जा रहा है, और कभी सोचा भी नहीं था।
हम्म।
और आज हम एरोप्लेन में बैठते हैं तो मुझे वो सुख नहीं जो बचपन में मैं एरोप्लेन का। फिर मैं सोचता था कि चलो गाड़ी में लोग घूमते, कार भी उस समय हमारे ज़माने में बहुत कम लोगों के पास होती थी जब मैं छोटा था।
सही बात है। हम्म।
आज मैं देखता हूँ कि दो दो कार है, लेकिन वो बचपन का जो सुख है वो मुझे अभी तक, वो कार का जो सुख जो मैं बचपन में सोचता था, मैंने देखा कार में नहीं है, जो शुरुआत में मेरे को खुशी थी।
हम्म।
Of course with practice of meditation और जो सीक्रेट्स मिलने के बाद वो लेस इम्पोर्टेंस, लेकिन मैं अपनी जर्नी के बारे में सोचता हूँ।
हम्म।
जब कंप्यूटर्स आए तो मैं बहुत खुश हुआ कि कंप्यूटर्स लोग सीख रहे हैं, हमको भी सीखना चाहिए, क्या मेरे पास ऐसा कंप्यूटर हो सकता है क्या अपने लिए खुद।
हम्म।
आज दो दो लैपटॉप पास में है। और फिर मैं देखता हूँ कि ये सब चीज़ों को मैं ऐसा सोचता था कि इससे मैं सुखी हो जाऊँगा, लेकिन धीरे धीरे मैंने देखा कि इन सब चीज़ों में सुख नहीं है।
लेकिन इसका मतलब ऐसा तो नहीं कि हमें इसको यूज़ नहीं करना है, लेकिन
नहीं, यूज़ ज़रूर करना चाहिए, ये हमारे लिए, लेकिन हम इनके लिए नहीं है, इतना ज़रूर ध्यान में रखें। यही गलती होते।
जैसे कि कहा जाता है साधन है पर साधना चाहिए।
यस, ये हमारे लिए है, और सुविधा और सुख में फ़र्क है।
लेकिन डॉक्टर क्या होता है कि आज हम इन साधनों को यूज़ करते करते उसमें डिपेंड हो गए हैं, और ये डिपेंडेंसी जो है उस डिपेंडेंसी के ही शायद कारण आज हमारी चाबी जो आप बोल रहे हैं शायद हम उसको यूज़ सही तरीके से नहीं कर रहे कहो, या उसको यूज़ करने का जो कुछ हमारा तरीका है वो गलत है, तो उसमें आप क्या बोलेंगे?
यही दो बातें मैं बता रहा हूँ कि एक तो खजाने आपने पूछा, तो खजाना यही है कि हमारी जो सुख है जो हम इनमें ढूंढ रहे हैं वो सुख वहाँ नहीं है, सुख हमारे अंदर ही है। लेकिन हमने क्या समझा कि ये साधन माना ही सुख है, ये साधन सुख नहीं है। साधनों से सुविधा मिलती है पर सुख की गारंटी नहीं है।
वो तो है।
अगर साधनों में सुख होता तो जिसके पास सबसे ज़्यादा साधन है वो सबसे सुखी होते, ठीक है, वैसा नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि हम देखते हैं जिनके पास कम साधन है वो भी सुखी हो सकते हैं और सुख का अनुभव कर सकते हैं।
यस। हम्म।
तो ये खजाने जो हमको परमात्मा ने दिए, ये खजाने हमारे अंदर है।
हम्म।
हम फिर से कह रहे हैं, यही Secret of Ultimate Living है कि ये बाहर से अंदर नहीं जा रहे, ये अंदर से बाहर जा रहे हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। ओके,
मैं सुखी हूँ इसलिए मुझे सब अच्छा लगता है, सब अच्छा मेरे पास हो तो मैं सुखी होऊंगा, ये गलत है। आप बाहर से अंदर जा रहे हैं, अंदर से बाहर जाना चाहिए।
बराबर।
तो हमको बेसिकली ये चीज़ें चाहिए, ये खजाने हैं।
हम्म। हम्म।
और चाबी की जो आपने बात की, एक ही हमको ये सीखना है कि अगर मैं अपने संकल्प शक्ति को यथार्थ रूप से इस्तेमाल करो तो ये खजाने मेरे पुश अप बटन पे है। जैसे हम किसी बटन को दबाते हैं और मेरे पास लाइट आ जाता है, अंधेरे में लाइट आ जाता है, उस तरह से ये होता है।
आपने कहा कि संकल्प शक्ति, ये संकल्प शक्ति के बारे में हम जानना चाहते हैं कि ये संकल्प शक्ति क्या है, कैसे हम इसको बहुत अच्छी तरह से सकारात्मक ले सकते हैं और इन संकल्पों का प्रभाव हमारे ऊपर कहाँ तक पड़ता है।
कोई नई बात नहीं है। कई बार लोगों को लगता है कि सीक्रेट शब्द डाल के हम कोई तो नई बात सुनाने जा रहे हैं, हम कोई नई बात नहीं सुनानी है। ये सब बातें पहले से ही है, सभी शास्त्रों में लिखा हुआ है, सभी लोगों को भी पता है, ऐसे नहीं कि पता नहीं है। फर्क इतना ही है कि इसको यथार्थ रूप में विधि पूर्वक यूज करना नहीं आता है, उसमें फर्क पड़ जाता है।
तो वही विधि हम आपसे सीखना चाहते हैं।
वो विधि ये है कि थोड़ा पहले इसको महसूस करो कि ये शक्ति कैसे आपके अंदर है और कैसे ये वेस्ट जा रही है।
हम्म।
जैसे आ, मेरे पास बहुत सारे पैसे पड़े हुए हैं, ठीक है ना, लेकिन मेरे को एक तो पता नहीं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वैल्यूएबल है। दूसरा मेरे को पता ही नहीं कि वो मेरे पैसे कोई दूसरा लेके जा रहा है और मैं उसको यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ।
हम्म।
ये दो बातें मेरे को पता चल गई। और तीसरी बात, ये पैसों को अगर मैं सही रूप में इस्तेमाल करूँ तो मेरे बहुत सारे समस्याएं कम हो सकते हैं। तो पहली बात, मेरे पास ये धन है या खजाना है, अलग-अलग हमने इसको नाम दिया है, वो क्या है, तो इसके महत्व को हम जानेंगे।
हम्म।
आपके सामने एक स्लाइड है जिसमें दिखाया है कि when you think universe moves, ऐसे अंग्रेजी में एक वाक्य है, बहुत शक्तिशाली मेरे को लगता है कि जब मैं सोचता हूँ पूरा विश्व हिल जाता है।
ओके, सही बात है। ओह,
अभी जब मैं ये वाक्य को महसूस किया तो मैंने रियलाइज़ किया कि क्या शक्ति है इस वाक्य में कि when I think, जब मैं सोचता हूँ तो पूरा यूनिवर्स, पूरा विश्व कैसे हिलता है।
वही मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि थिंकिंग से विश्व हिलता है तो वो कैसे हिलता है और उसको हम किस प्रकार से सही ढंग से हिला सकते हैं।
Exactly exactly. मैं बचपन में सुनता था कि भगवान को जब नई रचना रचनी थी तब उसने पहले संकल्प किया कि मेरे को नई रचना रचनी है और उसने नई दुनिया बनाई, ठीक है ना, ब्रह्मा के द्वारा नई रचना रची, ऐसे वर्णन है सृष्टि।
हम्म। शास्त्रों में भी वर्णन है कि संकल्प शक्ति से उन्होंने सृष्टि रची।
भारत ने ये विचार पूरे विश्व को दिया कि संकल्प से सृष्टि पैदा होती है। तो मैं सोचता था ये कैसे पॉसिबल है, लेकिन आज 2013 में 21वीं शताब्दी में हमको साइंस ये कह रहा है।
हम्म, हम्म।
थोड़ा साइंस की भाषा में कहूँगा कि इस समय हम सब फुल ऑफ एनर्जी में है, एनर्जी के समुंदर में हम हैं।
हम्म।
कैसे?
ओके।
ये पूरा जो भी दिखाई देता है एक प्रकार की ऊर्जा है, ऐसे हमको साइंस कहता है, एनर्जी है, और वो एनर्जी एक समुंदर की तरह है, ठीक है ना।
हम्म। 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 अच्छा, ओके।
जैसे समुंदर विशाल महाकाय होता है वैसे एनर्जी है, अनंत है, बहुत विशाल समुंदर है।
हम्म। अनंत है। हम्म।
और ये समुंदर और कुछ नहीं लेकिन विचारों का समुंदर है।
हाँ।
कैसे? आप कल्पना करो, इस पृथ्वी के ऊपर इस समय 700 करोड़ लोग रहते हैं और हर इंसान से कुछ प्रकंपन निकल रहे हैं, ये तो हम मानते हैं।
यस। वाइब्रेशंस जिसको हम कहते हैं।
प्रकंपन कहो, वाइब्रेशन कहो, वृत्ति कहो, अलग-अलग नाम दिए, पर कुछ एनर्जी निकलती है, ठीक है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। यस। हम्म।
ये एनर्जी जड़ पदार्थों से भी निकलती है, जैसे ये टेबल है, इससे भी वो प्रकंपन निकलते हैं, ठीक है ना।
अच्छा, ओके।
और आजकल हम इसको कैमरा में भी कैच कर लेते हैं, हमने इसको प्रभा मंडल कहते हैं या ऑरा कहते हैं, बट ये एनर्जी है।
हम्म। ऑरा कहते हैं। हम्म।
और भौतिक शास्त्र के अनुसार हर पदार्थ से, हर व्यक्ति से ये प्रकंपन निकलते हैं।
ओके।
तो हम इस प्रकंपनों के समुंदर में हैं, ठीक है ना।
यस।
अभी जब मेरे को गोते खा रहे हैं, ये भी कह सकते हैं,
लेकिन गोते खा रहे हैं, तो हमें इस समुंदर में भी बहुत अच्छी तरह से तैरना आना चाहिए, तब हम कह सकते हैं कि हमारा जीवन जो है वो अल्टीमेट हो गया।
यस एग्जैक्टली।
तो वो हम आपसे जानना चाहते हैं कि कैसे हम इस समुंदर में रहते हुए भी बहुत अच्छी तरह से उसको एंजॉय करें। आज हम एंजॉय नहीं कर रहे हैं, जैसे गोते खाना तो एंजॉयमेंट है नहीं, तो उसको आप ज़रा प्रकाश डालिए।
मेरे पास लोग आते हैं, कहते हैं कि डॉक्टर साहब सुबह तक मैं अच्छा था, शाम को पता नहीं मेरा मूड ऑफ हो गया। तो ये मूड ऑफ हो गया जो शब्द है ना, उसको बहुत संभालना है।
हम्म,
जैसे ही आप कहते हो मूड ऑफ हो गया है, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, दो चीज़ें हो रही हैं।
हम्म,
या तो आप जिस विचारों के समुंदर में है, आपके पास कुछ ऐसे प्रकंपन आ रहे हैं जो आपके नहीं है।
हम्म।
जैसे कि आप, वही मैं कह रहा हूँ, पहले दो बातें समझ लें कि ये बादल जैसे कि आ रहे हैं, बादल आ गया, अंधेरा हो गया, मेरे को इतना पता चलता कि अंधेरा हो रहा है, पर क्यों हो रहा है मुझे पता नहीं।
वो कैसे पहचाने? हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। ओके।
एक बाहर से बादल आ रहे हैं, एक मैं बादलों को जन्म दे रहा हूँ, ठीक है ना।
ओह,
दोनों बातें हो रही हैं और दोनों कंटिन्यूअसली।
बराबर।
जैसे कि मैं कहता हूँ कि एक शरीर का दर्द है और एक मन का दर्द है, मेरे विचारों का, ठीक है ना, दोनों एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो इन दोनों भी दर्द होने तो कोई बात नहीं, मेरे को सॉल्यूशन के ऊपर फोकस करना है। और सॉल्यूशन यही है कि मेरे को अपने सूर्य को जगाना है, बादल कहाँ से भी आने दो, मेरे को अपनी लाइट इतनी बढ़ानी है कि बादलों का मेरे ऊपर इफेक्ट ना पड़े।
सही बात।
दो बातें मेरे को करनी।
लेकिन ये सूर्य है कहाँ?
हाँ,
ये सूर्य है कहाँ?
ये सूर्य हमारे अंदर है और हम खुद ये सूर्य है।
ओके।
और इसके लिए यही ये Secret of Ultimate Living में हम बताते हैं कि जैसे अगर आपने सोच ना बदला, बार बार हम आ रहे हैं कि जैसे हम अपने चाबी को घुमा रहे हैं, संकल्प को बदल रहे हैं, हमारी सृष्टि बदलेगी।
हम्म, हम्म,
क्योंकि प्रिंसिपल वही है, when you think universe moves. Universe माना बड़ी कोई बात के बारे में नहीं सोचो, पहले तो अपने शरीर से चालू करो। ये शरीर एक समुंदर है जिसमें आप है कंटिन्यूअसली।
फिर आपके साथ में रहने वाले आपके घर वाले, वो भी आपके साथ है समुंदर में। आप ऑफिस में जो जाते वो एक समुंदर है।
हम्म।
आप जिस समाज में रहते वो एक समुंदर है। आप जिस राष्ट्र में रहते उसका एक समुंदर है।
डॉक्टर, आपने अभी कहा कि उसको परिवर्तन करना है, लेकिन ये परिवर्तन की दिशा तो जाननी चाहिए ना। तो ये परिवर्तन की दिशा के बारे में हमें बताओ, या परिवर्तन कैसे करना है और उसकी सहज युक्ति क्या है?
उसकी सहज युक्ति यही है कि आप साइलेंस में जाओ, जैसे पिछली बार हमने कहा, साइलेंस में जाओ और अंदर अपने को देखो, देखो कि मेरे अंदर क्या चल रहा है, क्या चल रहा है।
हम्म, हम्म।
तो कई बार मैंने देखा हर एक की जागृति का स्तर अलग-अलग होता है।
हम्म।
कई लोगों को पता चलता है, हाँ मेरे ये विचार चल रहे हैं, मेरे अंदर ये भावना का सैलाब चल रहा है।
मतलब जैसे कि हम कहते हैं मेरा इनर माइंड कुछ कह रहा था, उसको हम ऐसा कहेंगे?
आ, माइंड शब्द मैं अभी नहीं इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि माइंड शब्द जब मैं इस्तेमाल करता हूँ, हर एक के मन के अंदर या हर एक के दिमाग के अंदर या हर एक के अंदर अलग-अलग फाइल खुलती है।
ओके। Okay, okay.
क्योंकि साइंटिस्ट माइंड माना ब्रेन को समझते हैं, ब्रेन ही माइंड है।
ओके।
जब आध्यात्मिक व्यक्ति है वो कहता है कि मन एक प्रकृति का हिस्सा है, ये भी एक लोग मानते हैं। कई स्पिरिचुअल कहते हैं व्यक्ति की मन आत्मा का एक हिस्सा है। तो माइंड शब्द न इस्तेमाल करके मैं जानबूझकर आंतरिक शक्ति इस्तेमाल कर रहा हूँ। फिर उसको नाम देना हम धीरे-धीरे देखेंगे हमारे अंदर क्या चल रहा है, पहले उस प्रोसेस को देखो साक्षी होके, तो आपको पता चलेगा कि कुछ तो चल रहा है मेरे अंदर।
साक्षी होना, ये थोड़ा हमको अच्छी तरह से बताइए।
कठिन है, कठिन है शुरुआत में, क्योंकि हमारा पूरा अभ्यास दूसरों को देखने में जाता है।
ये तो आपने बिल्कुल सही कहा।
जिंदगी भर हम दूसरों को देखते रहते तो बहुत मुश्किल है, हमारी ऊर्जा बाहर जा रही है, वेस्ट जा रही है। आपको थोड़ा अंडर टर्न करना पड़ेगा। उसके लिए शुरुआत में मैं ये कहूँगा कि आप एकांत में चले जाओ, जहाँ पे आपको डिस्टर्ब कोई ना करे, और सिर्फ अपने को देखो, अपने को देखो कि मेरे अंदर क्या चल रहा है, क्या मैं अपने विचारों को पकड़ पा रहा हूँ। कई बार उसकी भी क्लैरिटी नहीं होती, कुछ तो चल रहा है लेकिन क्या चल रहा है पता नहीं। धीरे धीरे जैसे आप देखना चालू करोगे तो आपको पता चलेगा, अरे मैं और ऐसा सोचता हूँ, ये मेरे विचार है।
सही। नहीं, कभी-कभी सचमुच डॉक्टर ऐसा लगता है कि मैं ये क्या सोच रही हूँ, लेकिन ये सोचने के बाद की प्रोसेस है ना, तब तक सोचा हुआ रहता है और जैसे कि आपने कहा कि ऊर्जा तो चली गई।
एग्जैक्टली, कोई बात नहीं, आप एक दिन में बीमारी ठीक नहीं होगी, <laughs> ठीक है ना। मलेरिया का तीन दिन का इलाज होता है, टाइफाइड का चौदह दिन का इलाज होता है, टीबी का छः से नौ महीने इलाज होता है।
बराबर। तो इसका इलाज का भी कुछ समय है।
बीमारी के ऊपर है, जितनी पुरानी बीमारी उतना लंबे इलाज है।
बराबर। मतलब हर पर्सन का वो अलग-अलग होगा।
यस, आप जनरलाइज नहीं कर सकते, आपको देखना है पहले मेरे अंदर क्या बीमारी है, तो आपको अपनी बीमारी का डायग्नोस करना है।
यस।
यहाँ पे हम आपको सीक्रेट दे रहे हैं, सीक्रेट ये दे रहे हैं कि बीमारी भी आप हो, डॉक्टर भी आप है, आपके पास दवाई भी है, आपको सिर्फ आपको उसको यूज करना आना चाहिए।
वाह।
तो उसका फर्स्ट स्टेप अपने आप को देखो।
जैसे आप देखते जाएँगे अपने आप को, आपको पता चलेगा अरे इतना अंधेरा है। बहुत लोग मेरे पास आते हैं, कहते कि डॉक्टर साहब पहले तो हम बहुत अच्छे थे, जब से आपने मेडिटेशन करने को बोला तब से और अशांति का अनुभव होता है। मैंने कहा that is a good sign, कम से कम बीमारी का डायग्नोसिस तो हो रहा है कि इतनी अशांति थी।
ओह!
पहले तो ये भी नहीं पता था इतनी अशांति है।
ओके।
पहले डायग्नोस करो आप।
सही बात है। मतलब हम कहाँ तक है इसका भी पता चलना ज़रूरी है, तो हम कहाँ जाने वाले हैं इसका पता चलेगा।
यस यस एग्जैक्टली। जैसे अभी मेरे पास गाड़ी है, कार है, अभी कार मेरे को यूज़ करना ही पता नहीं है, तो उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आया, मेरे को उसका मैकेनिक्स ही पता नहीं, तो मैं उसको कैसे रिपेयर करके आगे कैसे लेके जाऊँ?
हम्म। एग्जैक्टली।
तो मेरी ज़िंदगी की गाड़ी भी अगर आगे नहीं बढ़ रही है तो क्यों नहीं बढ़ रही?
हम्म।
क्योंकि मुझे उसका रिपेयर मैकेनिज्म पता नहीं है, कैसे वो काम करते हैं, उसका एक्सेलेरेटर कहाँ है, ब्रेक कहाँ है, क्लच कहाँ है, और कार्बोरेटर में कचरा तो नहीं आया है।
और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि हम एक्सीलेटर के बजाय ब्रेक ही दबा देते हैं।
<laughs> दोनों बातें हैं, या तो एक्सेलेरेटर ज़्यादा है या ब्रेक स्ट्रांग है या क्लच ठीक नहीं या आपकी पेट्रोल की टाकी में लीकेज है, बहुत सारी बातें हैं अपने अंदर होती है।
हम्म। बहुत सारा लीकेज भी है।
तो ये सब तभी पता चलेगा जब आप अपने साथ बैठोगे एकांत में।
ओके, ओके।
मैं बार बार कह रहा हूँ, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ आज का मनुष्य भाग रहा है, बस भाग रहा है, उसको देखने को टाइम ही नहीं है।
तो क्या भागना नहीं चाहिए?
भागना ज़रूर चाहिए, लेकिन भागते समय बीच बीच में रुक के देखना भी चाहिए कि मैं जिस दिशा में भाग रहा हूँ वो सही भाग रहा है नहीं, मेरा स्पीड ठीक है कि नहीं, मेरी गाड़ी ठीक है कि नहीं, मेरी गाड़ी के सभी इंजन बराबर है कि नहीं।
वो सही है या नहीं? यस। हम्म।
कहीं ऐसा ना हो कि मेरे को भाग रहा हूँ और सामने से भी कोई भागता हुआ आ रहा है या राइट लेफ्ट से आ रहा है, एक्सीडेंट्स हो सकते हैं।
इसीलिए बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते हैं।
मेरे को रोकना भी आना चाहिए, मेरे मैकेनिज्म के बारे में मेरे को पता चलना चाहिए।
सही बात है।
Secrets of Ultimate Living यही है कि अपने मैकेनिज्म को जानो, अपनी धरनी को जानो, अपनी बीमारी को डायग्नोस करो, जवाब भी आपको मिल जाएगा। हम भी देने वाले आपको जवाब। तो पहला डायग्नोस करो अपनी बीमारी को, पता करो कि मेरे कौन से विचार चलते हैं, मेरे विचारों की स्पीड क्या है, मेरे अंदर कौन सी भावनाएँ हैं, उसमें से कितनी भावनाएँ सुख देने वाली है, कितनी भावनाओं के बाद मैं अनकंफर्टेबल महसूस करता हूँ। क्या मेरी भावनाएँ विशेष परिस्थिति में ही अनकंफर्टेबल होती है या हर बार मैं वैसे ही रहता हूँ? कैसे?
बहुत सारी बातों को ऑब्जर्व करना है।
यस
पहली स्टेप मैं समझती हूँ ये है कि स्वयं का ऑब्जर्वेशन, और उसके लिए ऑब्जर्वेशन के लिए ऑब्जर्वेशन तो हो गया, फिर नेक्स्ट स्टेप क्या हो गया?
यस एक बार आपने ऑब्जर्व किया, मैं फिर से कह रहा हूँ, ऑब्जर्व करना इजी नहीं है, इसके लिए बहुत अभ्यास की ज़रूरत है।
ओके।
आप भी बहुत फास्ट जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऑब्जर्व करो, इसमें जल्दबाजी नहीं करो, क्योंकि बीमारी का हर कीटाणु मेरे को पता होना चाहिए।
ओके। हम्म।
कई बार हमारे बॉडी में बहुत सारे बैक्टीरिया भी होते हैं, फंगस इन्फेक्शन भी होता है, वायरसेस भी होते हैं, तीनों का इलाज अलग-अलग है।
ओके।
तो मेरे को बहुत अच्छी तरह से ऑब्जर्व करना चाहिए।
ओके। हम्म।
हमको जो बताया गया है कि जीवन का पहला और आखिरी अध्याय एक ही है, वो है मैं कौन।
पहले दिन में हम यही सवाल पूछते हैं, मैं कौन, और लास्ट डे में भी हमारा प्रश्न वही रहता है, सिर्फ जवाब बदलता रहता है, क्योंकि जितना जवाब बदलता जाता है उतना मुझे अपने बारे में क्लैरिटी आती जाती है।
सही बात है। हम्म।
तो अपने आप को अच्छी तरह से देखो, साक्षी होके देखो, साइलेंस में बैठो, और तब आपको पता चलेगा कि मुझे क्या करना है।
हम्म।
चाबी उधर ही है, क्या करना उधर ही है, सिर्फ देखते जाएँगे तो आपको सोल्यूशन भी मिलेगा कि यहाँ मैं थोड़ा भाग रहा हूँ, मुझे अभी स्लो करना चाहिए, यहाँ मैं थोड़ा ज़्यादा बोल रहा हूँ, मेरे को कम करना चाहिए।
ओके। बराबर। हम्म। बराबर।
जैसे आप साक्षी होके देखने लगते हो आपको उधर ही सोल्यूशन मिलने लगता है। तो फर्स्ट स्टेज और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपने आप को देखो, और देखने के बाद फिर आपकी जैसे बीमारी आपने डायग्नोस किए, फिर आप दवाई का इस्तेमाल चालू कर दो।
वाह। हम्म। वो तो नेचुरल।
वो दवाई या तो आपको खुद मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती है तो हम आपको रेडीमेड देंगे।
हम्म। नहीं, हमको तो रेडीमेड की ही आजकल आदत हो गई है। तो मैं समझती हूँ कि ये जो आपने कहा बहुत सुंदर कि स्वयं का ऑब्जर्वेशन करो और उस ऑब्जर्वेशन में भी जल्दबाजी नहीं करो। तो उस ऑब्जर्वेशन के लिए आपने अभी बीच-बीच में मेडिटेशन शब्द यूज़ किया, तो उसके लिए किस प्रकार की विचारों की प्रवाह जरूरी है, किस दिशा में हमारा विचार कहो या मेडिटेशन के ज़रिए हम कैसे उस तक आ सकते हैं, ये हमें आप ज़रा विस्तृत जानकारी दीजिए।
अभी हम इसका अनुभव करते हैं।
वाह, बहुत सुंदर।
हम सब साइलेंस में बैठेंगे।
हम्म,
आप अपने आप को ऐसे स्थान पर रखो जहां आपको डिस्ट्रैक्शन ना हो। आपका मोबाइल है तो उसको साइलेंट मोड पर रखो।
हम्म,
कोई महत्वपूर्ण आप कार्य कर रहे हैं तो उसको रोक दो ताकि आपको कोई डिस्टर्ब ना करे।
हम्म।
एकदम रिलैक्स होके बैठे, अपने आप को एकदम हल्का छोड़ देंगे आप। शांत हो जाइए। अगर आपको आंखें खुली रख के एकाग्र होना कठिन हो रहा है तो आप आंखें बंद कर सकते हैं। बिल्कुल हल्का हो जाइए। दोनों हाथ, दोनों पैर, छाती, पेट, पीठ की मांसपेशियां, गर्दन, चेहरा एकदम हल्का छोड़ दीजिए, शांत और रिलैक्स। महसूस कीजिए आपका संपूर्ण शरीर हल्का होते जा रहा है, शांत और हल्का, बिल्कुल हल्का होते जा रहा है। एक से पाँच मैं उल्टा गिनूंगा, जैसे पाँच से एक की तरफ आऊँगा आप और हल्के होते जाएंगे। पाँच और हल्के, चार और हल्के होते जा रहे, तीन, बहुत अच्छा लग रहा है, महसूस करेंगे, दो और एक, बिल्कुल शांत और हल्कापन महसूस हो रहा है। अपना ध्यान दो आंखों के बीच में लेके जाइए और महसूस कीजिए कि आपके अंदर क्या चल रहा है। अपने आप को देखिए, देखिए आपके अंदर क्या-क्या प्रकंपन है। बहुत शांति से, बहुत धैर्यता से देखिए आपके कौन से विचार हैं। उसके साथ फाइट मत कीजिए, उनको रोकने की कोशिश नहीं कीजिए, केवल देखते जाइए कौन से विचार चल रहे हैं, उन विचारों की गति क्या है, क्या बहुत भाग रहे हैं विचार। सिर्फ देखते रहिए, उनको क्लासीफाई भी मत कीजिए कि ये अच्छे हैं या बुरे हैं। कौन से विचार चल रहे हैं मैं देख रहा हूँ अपने आप को। बिल्कुल हल्का छोड़ दीजिए अपने आप को। देखिए आपके अंदर कौन सी भावनाएं आ रही हैं, क्या आप कंफर्टेबल है या अनकंफर्टेबल है, और अपने आप को बिल्कुल हल्का छोड़ देंगे, शांत और रिलैक्स। महसूस करो आपको कैसा लग रहा है। आप अपने आप को देख रहे हैं। आज मुझे पता चल रहा है कि मेरे अंदर क्या चल रहा है। मैं बिल्कुल शांत हूँ। मेरे अंदर जो भी विचार चल रहे हैं मैं उसके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ उनको साक्षी होके देख रहा हूँ। मेरे विचार भी शांत होते जा रहे हैं, मेरा शरीर और मन भी शांत होते जा रहा है। मेरे अंदर की सभी ऊर्जाएं जो बिखर रही थी वो अभी एकाग्र होते जा रही हैं। मैं बिल्कुल शांत और रिलैक्स हूँ। शांत, रिलैक्स। धीरे धीरे अपनी पूर्ववत अवस्था में आएंगे और अपनी आंखें खोलेंगे। रिलैक्स एंड ओम शांति।
वाह, बहुत सुंदर।
आपको केवल इतना ही करना है, पहले स्टेज में अपने आप को देखना है। आपको ये Secret of Ultimate Living अपने आप पता चल जाएगा।
ओके, बहुत ही सुंदर। सचमुच डॉक्टर, आपने अभी बार-बार जो अंदर देखना, अंदर देखना इसका प्रयोग किया, अभी हमको थोड़ा सा समझ में आया है कि कैसे सेल्फ ऑब्जर्वेशन करना है। और मैं समझती हूँ इसी से ही हम अपने जीवन को बहुत सुंदर अल्टीमेट बना सकते हैं। आपने हमें बहुत अच्छी गाइडलाइन दी, आपका वक्त निकाल कर आप यहाँ आए, इसीलिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।
नमस्कार।
दर्शकों, अभी हम सेल्फ ऑब्जर्वेशन को तो बहुत अच्छी तरह जान चुके हैं, लेकिन ये कोई ऐसी प्रक्रिया नहीं है कि कोई तीन मिनट के अंदर हम अपना पूरा ऑब्जर्वेशन कर सके। उसके लिए तो काफ़ी समय चाहिए, क्योंकि जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा, बीमारी भी बहुत काल की है। तो इसके लिए ही इसी सिलसिले को जारी रखते हुए हम फिर से आपको मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।